हेलो फ्रेंड्स, romanchak tathya में आज आप सबको यह बताने जा रहे हैं कि खड़े होकर pani kyu nahi peena chahiye. शरीर को स्वस्थ और फिट रखने में पानी की अहम भूमिका होती है। मानव शरीर में पानी की मात्रा 60 से 70 प्रतिशत तक होती है। पानी शरीर के अंगों की रक्षा करता है, साथ ही कोशिकाओं तक पोषक तत्व और ऑक्सीजन पहुंचाने का काम भी करता है। हालांकि सभी जानते हैं कि अच्छी सेहत के लिए सही मात्रा में पानी पीना कितना ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन सिर्फ दिन भर में आठ ग्लास पानी पीना ही अच्छी सेहत के लिए काफ़ी नहीं होता, बल्कि आप किस तरह और किस पोजीशन में पानी पीते हैं ये भी अच्छी सेहत के लिए बहुत मायने रखता है। खड़े होकर पानी पीने की आदत आपके शरीर को बुरी तरह नुकसान पहुंचाती है। आयुर्वेद के मुताबिक जब हम खड़े होकर पानी पीते हैं तो इससे हमारे पेट पर अधिक प्रेशर पड़ता है, क्योंकि खड़े होकर पानी पीने पर पानी सीधा ईसोफेगस के ज़रिए प्रेशर के साथ पेट में तेज़ी से पहुंचता है। इससे पेट और पेट के आसपास की जगह और डाइजेस्टिव सिस्टम को नुकसान पहुंचता है। इसके अलावा खड़े होकर पानी पीने से शरीर को इससे मिलने वाले किसी भी न्यूट्रिएंट्स का फ़ायदा नहीं होता है। खड़े होकर पानी पीने से पानी प्रेशर के साथ पेट में जाता है, जिससे सभी इम्प्योरिटीज़ ब्लैडर में जमा हो जाती हैं, जो किडनी को भी गंभीर नुकसान पहुंचाता है। पानी पीने का तरीका हमारी सेहत को कई तरह से प्रभावित करता है, क्योंकि पानी के प्रेशर से शरीर के पूरे बायोलॉजिकल सिस्टम पर प्रभाव पड़ता है। इससे जोड़ों के दर्द की समस्या भी हो जाती है। खड़े होकर पानी पीने से फेफड़ों पर भी बुरा असर पड़ता है, क्योंकि इससे हमारे फूड पाइप और विंड पाइप में ऑक्सीजन की सप्लाई रुक जाती है। अगर कोई शख्स लगातार खड़े होकर पानी पीता है तो उस व्यक्ति को फेफड़ों के साथ-साथ दिल संबंधी बीमारी होने की भी संभावना अधिक हो जाती है। खड़े होकर पानी पीने से कभी प्यास नहीं बुझती है। यही कारण है कि पानी पीने के कुछ मिनट बाद ही आपको फिर से प्यास लगने लगती है। माना जाता है कि खाना खाने के तुरंत बाद पानी पीने से व्यक्ति की पाचन क्रिया पर बुरा असर पड़ता है। खाना खाने के तकरीबन आधे से एक घंटे तक pani nahi peena chahiye. अगर तीखा खाना खा रहे हैं तो एक एक घूंट करके पानी पीना चाहिए। एक साथ ढेर सारा पानी पीने से खाना पचने में दिक्कत होती है। खड़े होकर पानी पीने से पेट के निचले हिस्से की दीवारों पर दबाव बनता है, जिससे पेट के आसपास के अंगों को बहुत नुकसान पहुंचता है। इस बुरी आदत के चलते कई लोगों को हार्निया का शिकार होना पड़ता है। खड़े होकर पानी पीने की आदत की वजह से पानी का बहाव तेज़ी से आपके शरीर से होकर जोड़ों में जमा हो जाता है, जिसकी वजह से हड्डियों और जोड़ों पर बुरा असर पड़ता है। हड्डियों के जोड़ वाले हिस्से में तरल पदार्थ की कमी की वजह से जोड़ों में दर्द के साथ हड्डियां कमज़ोर होना शुरू हो जाती हैं। कमज़ोर हड्डियों के चलते व्यक्ति गठिया जैसी बीमारी से पीड़ित हो सकता है। व्यक्ति जब बैठकर पानी पीता है तो मसल्स और नर्वस सिस्टम रिलैक्स होती हैं और पानी आसानी से पच जाता है, जबकि खड़े होकर पानी पीने से अपच की समस्या पैदा होती है। खड़े होकर या जल्दी में पानी पीने से शरीर में एसिड का स्तर कम नहीं होता, इसलिए हमेशा पानी शांत बैठकर पीना चाहिए। पानी बैठकर पीने से पानी सही तरीके से पचकर शरीर के सभी सेल्स तक पहुंचता है। व्यक्ति की बॉडी को जितने पानी की आवश्यकता होती है, उतना पानी सोखकर वह बाकी का पानी और टॉक्सिन्स यूरिन के ज़रिए शरीर से बाहर निकाल देता है। गर्म पानी पीने से अतिरिक्त चर्बी नहीं बनती और वज़न घटता है। बैठकर पानी पीने से खून में हानिकारक तत्व नहीं घुलते, बल्कि ये खून को साफ करते हैं। आयुर्वेद के अनुसार व्यक्ति जिस पानी को पीने के लिए उपयोग करे, उसका तापमान शरीर के तापमान से ठंडा नहीं होना चाहिए। गर्मियों में बाहर से आते ही फ्रिज का ठंडा पानी पीने से शरीर को नुकसान पहुंचता है। ऐसे में व्यक्ति को हमेशा ना ज़्यादा ठंडा और ना ज़्यादा बर्फ़ वाला पानी पीना चाहिए। पीने के लिए हमेशा पानी नॉर्मल टेम्परेचर का ही उपयोग करना चाहिए।